सब्सक्राइब करें THESPEEDSTUDY चैनल को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका अपने परिवार THESPEEDSTUDY पर स्वागत है दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे होंगे, हमने जो है आज जो है मैथ, आज से दोस्तों आपके लिए एक बहुत अच्छी सीरीज शुरू चल होने चल रही है दोस्तों, जो कि है सीटेट। जी हाँ दोस्तों, सीटेट मैथ, जिसका कि जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, इसका एग्जाम होने वाला है 30 तारीख को इसका एग्जाम है दोस्तों। तो इसलिए दोस्तों आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं। अभी हमने 2014 का पेपर लिया है। जी हाँ दोस्तों, अभी हमने दोस्तों 2014 का पेपर लिया है और 2014 का पेपर हम लोग मैथ डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों। मैथ के बाद 2015 का देखेंगे, फिर 2016 का देखेंगे, 2017 का देखेंगे, 18 का देखेंगे, 19 का, 20 का, 21 का। जी हाँ दोस्तों, तो 20 तक का, अर्थात जो पिछले साल 19 है, यानी कि लास्ट पेपर 2019 में हुआ था दोस्तों, तो वो सारे पेपर हम दोस्तों चर्चा करेंगे। और आज अगर आप हमारे साथ बने रहते हैं दोस्तों तो आपको निश्चित ही इसका फायदा मिलेगा। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लिखा होगा, क्या लिखा है देखिएगा। कह रहा है संख्याएं इतना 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 अवरोही क्रम में लिखिए। दो चीज होता है दोस्तों, एक तो होता है आरोही क्रम, जी हाँ दोस्तों, एक होता है आरोही क्रम और एक होता है दोस्तों, एक मिनट रुक जाइएगा, आ, हाँ दोस्तों ठीक है, एक होता है दोस्तों आरोही क्रम और एक होता है दोस्तों अवरोही क्रम। तो आखिर ये है क्या, आरोही और अवरोही क्या है? आरोही का मतलब ये हुआ दोस्तों, जैसे 2 4 6 8, अगर छोटे से बड़े की तरफ लिखा जाए तो उसको आरोही क्रम कहते हैं। लेकिन वही दोस्तों 8 6 5 4 3 अगर इस तरह लिखा जाए दोस्तों तो इसे अवरोही क्रम कहते हैं। तो जैसा कि प्रश्न में कह रहा है कि अवरोही क्रम बताइए, अर्थात पहले सबसे बड़ा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा। तो जब भी आपको बटे में प्रश्न मिल जाए इस तरह ना दोस्तों, तो आप एक काम करिए, केवल हर बराबर कर लीजिए, बस केवल आप हर बराबर कर लीजिए। जैसे कि दोस्तों लिखा है, क्या लिखा है, माइनस ग्यारह बटे बीस। तो आप देखिए नीचे 20 है, 15 है, 30 है, 10 है, ऐसी कोई गिनती बताइए दोस्तों जो सब में हो। तो हम बता रहे हैं दोस्तों 60, 60 आपको 20 के पहाड़ा में मिलेगा, 60 आपको 15 के पहाड़े में मिलेगा, 60 आपको 30 के पहाड़े में मिलेगा और 60 आपको 10 के पहाड़े में मिलेगा। अर्थात दोस्तों अगर हम नीचे गुणे 3 कर दें तो ऊपर भी गुणे 3 करेंगे। फिर दोस्तों देखिए 15 है, दूसरे नंबर पे 15 है दोस्तों, तो 15 में कितने से गुणा करेंगे 60 होगा दोस्तों, 4 से गुणा करेंगे, अर्थात 7 चौक 28 हो जाएगा ऊपर दोस्तों, और बटे नीचे 15 चौको 60 हो जाएगा दोस्तों। ठीक, ये भी दोस्तों माइनस में है आपका।
फिर तीसरी संख्या देखिए दोस्तों, तीसरी संख्या सात बटे तीस है और तीस में दो से गुणा कर देंगे दोस्तों साठ हो जाएगा, यानी कि सात दूनी चौदह और बटे तीस दूना साठ हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद अगली संख्या देखिए तीन है दोस्तों, नीचे साठ है, तो साठ का मतलब छः से गुणा कर देंगे दोस्तों, तो छः का ऊपर गुणा करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, देखिए दोस्तों ये सात नहीं है, यहाँ पे सत्रह है दोस्तों, तो सत्रह है नीचे तीस है तो सत्रह दूना चौंतीस हो जाएगा। और तीसरे वाले में देखेंगे दोस्तों नीचे दस है, दस छंग साठ, तो छः त्रिक अट्ठारह यानी कि माइनस अट्ठारह बटे साठ हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों अगर संख्या प्लस में है तो प्लस में रहेगी तो जो छोटी रहेगी वो छोटी ही रहेगी, लेकिन अगर संख्या माइनस में है दोस्तों तो जो सबसे बड़ी संख्या है वो सबसे छोटी रहेगी और जो सबसे छोटी संख्या है वो सबसे बड़ी रहेगी, अर्थात सबसे बड़ी संख्या ये है अट्ठारह बटे साठ। जी हाँ दोस्तों, कलर चेंज करते हैं तब आपको एकदम क्लियर दिखेगा। अट्ठारह बटे साठ ये सबसे छोटी है यानी कि नंबर वन पे, इसका मतलब कि ये वाला हो जाएगा नंबर एक पे दोस्तों, ठीक। फिर देखिए 18 के बाद 28 यानी कि जो दूसरे नंबर का है ये दूसरे नंबर पे रहेगा, यानी कि सात बटे पंद्रह। तो पहले नंबर पे ये हो गया, दूसरे नंबर पे ये हो गया। तब देख रहे हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर दो इसका एकदम सही जवाब है। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों तो कमेंट करिएगा, मैं आपको फिर से बताऊंगा दोस्तों। तो इसमें ऑप्शन नंबर दो आपका सही हो जाएगा, ठीक। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। कह रहा है कि माइनस पाँच बटे सात में से क्या घटाया जाए। जी हाँ दोस्तों, माइनस पाँच बटे सात में से क्या घटाया जाए कि माइनस एक प्राप्त हो जाए। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। तो माइनस पाँच बटे सात मान लीजिए यक्स घटा दीजिए तो माइनस एक हो गया। अब इसको आप इधर लेके जाएंगे दोस्तों तो प्लस यक्स हो जाएगा और इसको इधर लेके आएंगे तो प्लस वन हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा दोस्तों माइनस पाँच बटे सात प्लस वन बराबर यक्स। अब देखिए दोस्तों सात इकन्नम सात, इसका इसका गुणा कर देंगे दोस्तों तो सात इकन्नम सात हो जाएगा और सात माइनस पाँच करेंगे दोस्तों दो आ जाएगा और नीचे सात, यानी कि दो बटे सात, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका एकदम सही हो जाएगा दोस्तों। वहीं अगर हम अगले प्रश्न पर चलें तो देखिए दोस्तों बड़ा बड़ा जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, बड़ा जबरदस्त प्रश्न है। आपको देखने पर लग रहा होगा बहुत बड़ा है दोस्तों, लेकिन कुछ भी नहीं है इसमें। चलिए देखते हैं कैसे कुछ नहीं है इसमें। तो अंडर रूट देखिए दोस्तों 2013 की घात दो लिखा है और प्लस दोस्तों 2013 लिखा है और प्लस 2014 को दोस्तों हम लिख सकते हैं 2013 प्लस एक। अब देखिए दोस्तों एक 2013 ये है, एक 2013 ये है। अगर वही कहीं x प्लस यक्स लिखा है दोस्तों, अगर कहीं पर x प्लस यक्स लिखा है तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, दो यक्स हो जाएगा। उसी तरह दोस्तों 2013 प्लस 2013 लिखा है तो इसको आप लिख सकते हैं दो गुणे दो हज़ार तेरह, अर्थात दोस्तों ये हो जाएगा 2013 की घात दो और प्लस दोस्तों दो गुणे दो हज़ार तेरह और प्लस दोस्तों एक। अब देखिए दोस्तों ये एक सूत्र बन गया। अगर आपको पता हो दोस्तों तो ये किस चीज़ का सूत्र है, मैं सूत्र दोस्तों ऊपर लिखता हूँ, लिख देता हूँ। देखिए कलर चेंज कर दे रहा हूँ ताकि जो है आपको ये जो दूसरा लाइन में लिख रहा हूँ ये समझ में आए। तो देखिए दोस्तों अंडर रूट ए स्क्वायर और प्लस दो गुणे ए गुणे वन प्लस वन। अब इसको वन को दोस्तों वन का स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो ये फार्मूला किसका हो जाएगा दोस्तों, ये फार्मूला हो जाएगा ए प्लस वन का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों 2013 है और प्लस एक है, यानी कि क्या हो जाएगा दोस्तों 2013 और प्लस एक का होल स्क्वायर। मैं लिख रहा हूँ फिर से दोस्तों, देखिएगा ये हो जाएगा 2013 और प्लस एक दोस्तों इसका होल स्क्वायर अंडर रूट के अंदर, यानी कि जब दोस्तों अंडर रूट हटेगा तो ये दो घात हट जाएगा, अर्थात हमारा आंसर आ जाएगा 2014, अर्थात ऑप्शन नंबर 4 हमारा एकदम सही जवाब है। अगर दोस्तों ये ना समझ में आया हो तो आप नीचे कमेंट करिएगा दोस्तों कि क्वेश्चन नंबर 33 फिर से बता दीजिए, हम आपको एक बार फिर से बता देंगे। इसका पूरा एक चैप्टर, करणी चैप्टर जो है वो चैप्टर मैं पूरा रिवाइज करवा दूंगा आपका दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अगर दोस्तों मज़ा आ रही हो, आपको लग रहा हो कि हाँ मैं मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों, तो आप इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। कह रहा है ए बी सी विभिन्न पूर्णांक हैं, इस प्रकार है कि a is less than b is less than c is less than zero, अर्थात सारे मान दोस्तों जीरो से कम हैं। जी हाँ दोस्तों, a is less than b is less than c is less than zero, इसका मतलब कि ये सारे मान जीरो से छोटे हैं दोस्तों। तो कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सही है। जब भी आपको इस तरह मिले आप गिनती रख दीजिए, एक, एक मिनट रुकिएगा दोस्तों, एक दो तीन। तो दोस्तों अगर आप माइनस एक करेंगे, यहाँ माइनस दो करेंगे, माइनस तीन, तो देखिए ये सबसे बड़ा हो गया, फिर उससे छोटा ये हो गया, फिर उससे छोटा ये हो गया, अर्थात यही मान है। अब यही मान आप रख दीजिए इसमें, तो विकल्प एक में अगर रखेंगे दोस्तों ए प्लस सी, अर्थात ए प्लस सी करेंगे तो माइनस तीन माइनस एक तो माइनस चार हो जाएगा, इज लेस देन किसके, माइनस दो के। जी हाँ दोस्तों एकदम सही जवाब, अर्थात दोस्तों ऑप्शन नंबर एक जो है आपका एकदम सही है। क्योंकि देख रहे हैं दोस्तों माइनस तीन, कोई भी संख्या आप लिख सकते हैं, कोई जरूरी नहीं कि मैं एक दो तीन लिया हूं तो आप भी एक दो तीन लिखिए, आप दो तीन चार लिख लीजिए, पाँच छः सात लिख लीजिए, चाहे जो लिखिए दोस्तों आएगा यही आंसर ऑप्शन नंबर एक। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे क्या कह रहा है देखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कह रहा है दोस्तों संख्या इतने को मानक रूप में के गुणे दस की घात इतने द्वारा व्यक्त कीजिए और k प्लस एन का मान क्या है। जी हाँ दोस्तों, अब चलिए सबसे पहले k प्लस इसके अर्थात सार्थक अंक जैसे होता है दोस्तों उस तरह से हमको लिखना है, सार्थक अंक की तरह लिखना है। सार्थक अंक में क्या करते हैं, एक अंक पर दशमलव लगा देते हैं, अर्थात जब इसमें लिखेंगे दोस्तों तो एक अंक पे दशमलव लगा देंगे तो आठ दशमलव दो नौ जीरो तीन एक दो तीन चार, चार जीरो है दोस्तों चार। अब देखिए कितने अंक हम इधर लेके आए, तो देखिए दशमलव हमारा यहाँ था, यहाँ से उठा करके दोस्तों हम यहाँ लेके आए हैं, ठीक, यहाँ से उठा करके हम यहाँ लेके आए हैं। तो कितना अंक लेके आए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात अंक हम उठा के दोस्तों, सात के बाद ये आठ, आठ अंक उठा के हम यहाँ लेके आए हैं दोस्तों। तो गुणे दस की घात आठ हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों, गुणे दस की घात आठ। अब कह रहा है के प्लस एन का मान क्या है, तो दस की घात आठ यानी कि एन का मान क्या है दोस्तों, एन बराबर है आपके पास आठ, ठीक, और के का मान क्या है, तो के का मान है दोस्तों आठ दशमलव नौ जीरो तीन। के का मान क्या है दोस्तों, आठ दशमलव नौ जीरो तीन। तो हमको बताना है दोस्तों के प्लस एन का मान, तो के प्लस एन क्या हो जाएगा, आठ दशमलव नौ जीरो तीन में आठ आप जोड़ दीजिए दोस्तों, तो क्या हो जाएगा, आठ तीन ग्यारह, यानी कि आठ दशमलव नौ एक, ठीक। तो देखिए नौ जीरो तीन लिखा है और नौ जीरो तीन में आप आठ जोड़ दीजिए। आठ जब जोड़ेंगे दोस्तों, देखिएगा कैसे जोड़ेंगे, हम जोड़ रहे हैं आठ दशमलव दो जीरो तीन। अब इसमें दोस्तों आपको जोड़ना है क्या, आपको जोड़ना है आठ। तो आठ जोड़ेंगे दोस्तों, दशमलव दो जीरो तीन आपका रहेगा ही, दशमलव दो जीरो तीन आपका रहेगा, दो जीरो तीन नहीं है, दो नौ है दोस्तों, देखिए यही है ना, दो नौ जीरो तीन है। तो देखिए और आठ प्लस आठ करेंगे तो सोलह, अर्थात सोलह दशमलव नौ जीरो तीन, अर्थात ऑप्शन नंबर दो आपका, ऑप्शन नंबर दो आपका एकदम सही जवाब होगा दोस्तों। कहीं कोई डाउट हो दोस्तों तो बताइएगा, कहीं कोई डाउट हो दोस्तों तो बताइएगा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। लिखा है दो अभाज्य संख्याओं यक्स और वाई इस प्रकार है कि x is greater than y का लघुत्तम समाप्त वर्त यानी कि लासा दोस्तों एक सौ इकसठ है, तो तीन वाई माइनस यक्स का मान क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, कोई भी दो अभाज्य संख्या लीजिए जिसमें यक्स बड़ा हो और वाई छोटा हो, तो हम छोटी संख्या कोई ले रहे हैं दोस्तों। तो आगे कह रहा है जिसका लघुत्तम समाप्त वर्त इतना है, तो दोस्तों दो संख्याओं का जो लासा होता है, आपको पहले ये पता होना चाहिए कि दो संख्याओं का लासा क्या होता है। तो अगर हम माने दोस्तों कि पहली संख्या यक्स है, देखिए पहली संख्या दोस्तों अगर हम यक्स मान लें तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी दोस्तों, वाई हो जाएगी। अब कह रहा है दो संख्याओं का लासा एक सौ इकसठ है, इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि यक्स गुणे वाई बराबर एक सौ इकसठ हो गया, यक्स गुणे वाई बराबर एक सौ इकसठ हो गया दोस्तों। अब कोई ऐसी दो संख्या बताइए अभाज्य संख्या जिसका गुणा करने पर एक सौ इकसठ आता हो। तो आप जब भी याद रखिए अगर एक सौ इकसठ लाना है दोस्तों, सौ के ऊपर लाना है, तो इसका मतलब जो संख्या आप गुणा करेंगे वो बीस से बड़ी होनी चाहिए तभी। तो बीस से बड़ी में अभाज्य संख्या क्या क्या है बताइए दोस्तों। बीस से बड़ी में एक अभाज्य संख्या है आपकी तेईस, और तेईस में दोस्तों अगर हम किससे गुणा कर दें, तेईस में दोस्तों अगर हम सात से गुणा कर दें तो देखिए सात त्रिक इक्कीस और सात दूनी चौदह और चौदह दो सोलह, यानी कि जो संख्या है दोस्तों वो क्या है, तेईस गुणे सात है। जी हाँ दोस्तों, तेईस गुणे सात है। आप एक तरह का, एक तरह से और लगा सकते हैं दोस्तों, ऐसी कोई दो अभाज्य संख्या लीजिए जिसका गुणा जो है एक सौ इकसठ के बराबर हो, तो तेईस गुणे सात में दोस्तों इसका गुणा करने पर हमको एक सौ इकसठ मिल जाएगा। तो इसका मतलब कि जो पहली अभाज्य संख्या यानी कि यक्स का मान तेईस है और y का मान सात है दोस्तों, कह रहा है तीन वाई माइनस यक्स का मान ज्ञात कीजिए, तो तीन वाई, तीन में y से गुणा कीजिए, तीन सते इक्कीस हो जाएगा, तीन वाई तो तीन सते इक्कीस हो जाएगा दोस्तों, और माइनस यक्स, और यक्स का मान है तेईस दोस्तों, तो इक्कीस माइनस तेईस, और जब इसको आप घटा देंगे दोस्तों तो माइनस दो, अर्थात ऑप्शन नंबर दो इसका एकदम सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो इसका एकदम सही जवाब हो जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, दो संख्याओं का जो गुणनफल होता है वो बराबर लासा होता है। जी हाँ दोस्तों, दो संख्याओं का गुणनफल, तो चूंकि देखिए दो संख्याओं का गुणनफल बराबर लासा इंटू मासा होता है। अब चूंकि अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या है तो जो दोनों में कॉमन रहेगा वो एक रहेगा, इसलिए मासा का मान एक हो गया, अर्थात ये खत्म हो जाएगा। तो दो संख्याओं का गुणनफल बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, लासा। ये सूत्र कब लगेगा दोस्तों, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर लासा कब होता है, जब हमारा मासा एक। क्या कह रहा है देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कह रहा है कि इसकी क्या प्रायिकता है। समझिएगा, ध्यान समझिएगा, प्रश्न समझिएगा, प्रश्न से खेलता है। जी हाँ दोस्तों, सीटीईटी जो है प्रश्नों से खेलता है और कैसे खेलता है देखिएगा, इसमें दिख रहा होगा कि इसकी क्या प्रायिकता है कि बहत्तर के धनात्मक गुणनखंडों में से यदृच्छया चुना गया एक गुणनखंड ग्यारह से कम होगा। जी हाँ दोस्तों, एक गुणनखंड ग्यारह से कम होगा। दोस्तों अगर मैं कह दूं कि बहत्तर का गुणनखंड करिए तो दोस्तों आप क्या करेंगे देखिएगा, एक गुणे बहत्तर करेंगे या फिर दोस्तों दो गुणे छत्तीस करेंगे दोस्तों, या फिर तीन गुणे क्या हो जाएगा दोस्तों चौबीस हो जाएगा, या फिर दोस्तों चार गुणे, अगर चार करेंगे दोस्तों तो देखिएगा चा, चार करेंगे तो चार गुणे अट्ठारह हो जाएगा दोस्तों, और अगर पाँच करेंगे दोस्तों तो पाँच इसका गुणनखंड बनेगा नहीं दोस्तों, अर्थात फिर छः होगा। छः करेंगे दोस्तों तो बारह इंटू छः हो जाएगा दोस्तों, सात इसका गुणनखंड होगा नहीं, आठ करेंगे दोस्तों तो आठ गुणे नौ करेंगे और नौ आठ नौ गुणे आठ यही चीज़ आ जाएगा दोस्तों, और दस, अर्थात इसके बाद इसके बाद दोस्तों बारह गुणे छः आपका गुणनखंड बनेगा। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद जो गुणनखंड बनेगा दोस्तों वो बारह गुणे छः बनेगा, और चूंकि कह रहा है कि एक गुणनखंड ग्यारह से कम है, जी हाँ दोस्तों, तो इसका मतलब टोटल कितने गुणनखंड बने, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल हमारे पास दोस्तों छः गुणनखंड बने। लेकिन दोस्तों समझिएगा। लेकिन हुआ क्या, क्योंकि हम देख रहे हैं दोस्तों, क्या देख रहे हैं कि छह गुणनखंड हमारे पास बन रहे हैं। कितने? छह। और उस तरह अगर देखिए दोस्तों तो एक दो तीन चार छः आठ नौ बारह अट्ठारह, अट्ठारह के बाद दोस्तों चौबीस, छत्तीस और बहत्तर, यानी क्या देख रहे हैं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, एक दो तीन चार छः आठ नौ बारह अट्ठारह चौबीस छत्तीस और बहत्तर दोस्तों। अर्थात हमारे पास कुल गुणनखंड कितने हैं? कुल गुणनखंड दोस्तों बारह हैं। कुल कितने हैं? बारह हैं, लेकिन ग्यारह से कम कितने हैं? देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, ग्यारह से कम सात है दोस्तों। तो चूंकि हमको पता है कि प्रायिकता बराबर होती है दोस्तों, प्रायिकता बराबर क्या होता है? घटित घटना, प्रायिकता बराबर होता है दोस्तों घटित घटना बटे कुल घटना। तो घटित घटना है दोस्तों सात और बटे कुल घटना है बारह। इसका मतलब दोस्तों प्रायिकता जो हो जाएगी दोस्तों वो हो जाएगी सात बटे बारह। किसी को कहीं दिक्कत हो दोस्तों बताइए, प्रायिकता जो हो जाएगी दोस्तों वो हमारी हो जाएगी कितनी? सात बटे बारह, वो भी कैसे? घटित घटना बटे कुल घटना। अगला प्रश्न दोस्तों एकदम लाजवाब प्रश्न है, करड़ी का प्रश्न है। अंडर रूट पाँच सौ और तीन घात में लगा हुआ है, अर्थात पाँच सौ को घन में बदलना है। तो दोस्तों पाँच सौ को हम क्या लिख सकते हैं, देखिएगा, दो गुणे दो, दो दूना चार दूना आठ, ठीक। तो देखिएगा दोस्तों दो दूना चार, एक मिनट रुक जाइएगा दोस्तों, इस तरह ना करिए इसको। देखिए एकदम सरल तरीके से मैं बताना चाहता हूं दोस्तों आपको। पाँच सौ को हम लिख सकते हैं दोस्तों पाँच गुणे सौ, ठीक, और सोलह को दोस्तों लिख सकते हैं चार गुणे चार, ठीक दोस्तों, चार गुणे चार इसको लिख सकते हैं, पाँच गुणे सौ उसको लिख सकते हैं। तो अर्थात दोस्तों पाँच और गुणे सौ, सौ को दोस्तों हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं देखिएगा, सौ को हम लिख सकते हैं पाँच गुणे पच्चीस गुणे चार, सौ की जगह पच्चीस चौको सौ, पाँच ही है दोस्तों, और वहां पर दो चार है दोस्तों, दो ठू चार लिख लीजिए। अर्थात अब देखिए दोस्तों इसको जब बाहर करेंगे तो एक चार बाहर आ जाएगा और पच्चीस को दोस्तों पाँच गुणे पाँच लिख देंगे, अर्थात तीन पाँच है तो एक पाँच बाहर आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर आ जाएगा पाँच चौक बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हमारा एकदम सही जवाब है। किसी को कहीं भी डाउट हो दोस्तों बताइएगा, एकदम लाजवाब क्लास है दोस्तों, एक बार शेयर कर दीजिए, एक बार शेयर कर दीजिए। आप लोगों की संख्या दोस्तों अच्छी नहीं है, जी हाँ दोस्तों आप लोगों की संख्या अच्छी नहीं है, और बता रहा हूँ कि एक से एक तरीका बताऊंगा, पूरा पेपर सॉल्व कराऊंगा, लेकिन वो आपके ऊपर डिपेंड। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन दोस्तों लिखा है कि यक्स प्लस चार की पावर फोर और माइनस यक्स माइनस चार की, यक्स माइनस वन की पावर फोर किससे डिविजिबल होगी दोस्तों, ठीक। अगर दोस्तों यहाँ पर हम कोई वैल्यू रखते हैं, ठीक, क्या वैल्यू रखें, मान लीजिए चलिए दोस्तों दो रख देते हैं, एक इसलिए नहीं रखेंगे, चलिए एक भी लिख सकते हैं दोस्तों। अगर हम एक लिख देंगे दोस्तों तो एक प्लस एक की पावर फोर माइनस एक माइनस एक की पावर फोर, तो ये मान जीरो आ जाएगा दोस्तों, और एक एक दो की पावर चार हो जाएगा, और दो की पावर चार का मतलब क्या हुआ दोस्तों, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह। जी हाँ दोस्तों, दो की पावर चार का मतलब क्या हो गया दोस्तों, सोलह हो गया। अब सोलह किससे कटेगा दोस्तों, छः से कटेगा, नहीं कटेगा, आठ से कटेगा, हाँ कटेगा, नौ से कटेगा, नहीं कटेगा, बारह से कटेगा, नहीं कटेगा। अर्थात दोस्तों ऑप्शन नंबर दो हमारा एकदम सही जवाब हो जाएगा। किसी को कहीं भी डाउट हो दोस्तों बताइएगा, एकदम लाजवाब प्रश्न है दोस्तों। आगे चलिए, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। क्या कह रहा है दोस्तों सुनिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी कह रहा है कि तीन अंकों वाली एक संख्या में सैकड़ों सैकड़े का अंक इकाई के अंक से सात बड़ा है। जी हाँ दोस्तों, एकदम लाजवाब प्रश्न, एकदम लाजवाब प्रश्न है दोस्तों। तीन अंकों वाली एक संख्या में सैकड़े का अंक, ठीक, तो चूंकि हमको पता है दोस्तों ये इकाई का अंक होता है, यहाँ पे करते हैं, ये आपका इकाई का अंक है, फिर दहाई का अंक है, फिर सैकड़े का अंक है। कह रहा है सैकड़े का अंक इकाई के अंक से सात बड़ा है, इससे दोस्तों सात बड़ा ये है, ठीक। फिर क्या कह रहा है, इस संख्या के अंकों को पलटने पर जो संख्या प्राप्त होती है, ठीक, उसके वास्तविक तीन अंकों वाली संख्या से घटाया जाता है, तो इस प्रकार उस संख्या प्राप्त होती है, तो उसका इकाई का अंक क्या होगा। देखिएगा, समझिएगा दोस्तों, तीन अंकों की संख्या थी, हमने कह दिया दोस्तों कि इकाई का अंक जो है, दहाई का अंक इकाई के अंक से, सैकड़े का अंक इकाई के अंक से सात बड़ा है। जी हाँ दोस्तों, तो सात बड़ा है, इसका मतलब ये हुआ दोस्तों सैकड़े का अंक जो है, सैकड़े का अंक अगर सात रखेंगे या फिर आठ रखेंगे दोस्तों या फिर नौ रखेंगे, भाई क्या कह रहा है, सात बड़ा है, सात बड़ा है तो ये तो अगर यहाँ जीरो होगा दोस्तों तो यहाँ सात हो जाएगा, यहाँ एक होगा तो यहाँ सात हो जाएगा, आठ हो जाएगा दोस्तों, और अगर यहाँ दो होगा दोस्तों तो यहाँ दो होगा दोस्तों तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अर्थात सात बड़ा है दोस्तों, इसका मतलब सात से बड़ी आपके पास कितनी संख्या बची दोस्तों, सात बचा, आठ बचा, नौ बचा। इसका मतलब सैकड़े पर यही तीन संख्या लिखी जा सकती है दोस्तों, समझिएगा, सैकड़े की जगह पे यही तीन संख्या लिखी जा सकती है और इकाई की जगह पे दोस्तों ये तीन संख्या लिखी जा सकती है, जीरो, एक और दो। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि अगर आप दोस्तों क्रम बदल दें, ठीक, इसका मतलब अगर पहले संख्या लिखें तो सात सौ हो सकती है, फिर सात सौ लिखेंगे तो सात सौ हो सकती है, आठ लिखेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा आपका आठ जीरो और यहाँ पे क्या है, एक है, आठ सौ एक हो जाएगा दोस्तों। अगर आप नौ लिखेंगे दोस्तों तो नौ सौ दो हो जाएगा। अब क्या कह रहा है सुनिएगा, प्रश्न में कह रहा है, कह रहा है कि इन संख्या के अंकों को पलटने पर जो संख्या प्राप्त होती है। अब इन संख्या के अगर अंकों को आप पलट दीजिए दोस्तों, इन संख्या के अंकों को अगर आप पलट दीजिए तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, सात सौ जो लिखा है ये आपका हो जाएगा जी, देखिए कलर चेंज करते हैं तब मज़ा आएगी दोस्तों, जीरो जीरो सात। आठ सौ एक को बदलेंगे दोस्तों तो एक सौ आठ, नौ सौ दो को बदलेंगे दोस्तों तो दो सौ नौ। किसी को कोई डाउट हो दोस्तों बताइए, किसी को कोई डाउट हो तो बताइए दोस्तों। बदलने पर वास्तविक तीन अंकों वाली संख्या से घटाया जाता है, वास्तविक तीन अंकों वाली संख्या से घटाया जा सकता है। और वास्तविक तीन अंकों की संख्या दोस्तों क्या है इसको देखिएगा दोस्तों, तो वास्तविक तीन अंकों की संख्या दोस्तों कुछ भी हो सकती है। तो अब देखिए यहाँ पर जीरो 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 सात है, यहाँ पर एक जीरो आठ है, यहाँ पर दो जीरो नौ है दोस्तों। इसका मतलब कितनी संख्या है, कह रहा है कि इकाई का अंक अगर दोस्तों सात सौ में से सात घटा दें, ध्यान समझिएगा, सात सौ में से सात घटा दें दोस्तों तो क्या बचेगा, छः सौ तिरानवे, ठीक, छः सौ तिरानवे। अगर आठ सौ एक में से, जी हाँ दोस्तों, अगर हम आठ सौ एक में से दोस्तों एक सौ आठ घटा दें, आठ सौ एक में से एक सौ आठ घटा दें तो हमारे पास क्या बचेगा, <coughs> क्या, क्या कह रहे हैं, वास्तविक संख्या से घटाना है दोस्तों, तब भी हमारे पास बचेगा दोस्तों छः सौ तिरानवे। और अगर नौ सौ दो में से दोस्तों दो सौ नौ घटा देंगे तब भी हमारे पास बचेगा छः सौ तिरानवे। तो कह रहा है इकाई के अंक क्या है दोस्तों, तो इकाई के अंक पर तीन लिखा है दोस्तों, अर्थात ऑप्शन नंबर चार एकदम सही है दोस्तों, ऑप्शन नंबर चार एकदम सही है। किसी को कोई भी डाउट हो दोस्तों बताइएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, ठीक, अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों फोर्टी वन में, ए के पास बी से बीस परसेंट अधिक धन है। ध्यान समझिएगा, एकदम लाजवाब प्रश्न है दोस्तों, सीटेट इसी तरह प्रश्न पूछता है। क्या कह रहा है देखिए, कह रहा है ए के पास बी से अधिक धन है, यानी कि दो लोग हैं, ए है और बी है। ए के पास बी से बीस परसेंट अधिक है, यानी कि बी के पास अगर सौ है दोस्तों तो ए के पास कितना है, बीस परसेंट अधिक है, यानी कि एक सौ बीस है दोस्तों। किसी को कोई डाउट नहीं होगा दोस्तों। फिर क्या कह रहा है, और सी के पास बी से बीस परसेंट कम धन है, सी के पास बी से बीस परसेंट कम धन है, यानी कि ये अगर सौ है तो सौ से बीस कम कर देंगे दोस्तों अस्सी। कह रहा है ए के पास सी से कितने परसेंट अधिक धन है, तो सी के पास अस्सी है दोस्तों और ए के पास एक सौ बीस है, तो कितना अधिक है दोस्तों, चालीस अधिक है। किससे अधिक है दोस्तों, तो सी से, और गुणे सौ दोस्तों, तो चालीस दूना अस्सी, दो पंचे दस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, बी फॉर बॉय, अर्थात पचास दोस्तों एकदम सही जवाब आ जाएगा। एकदम लाजवाब क्वेश्चन था।
इस तरह का प्रश्न दोस्तों एक प्रश्न सीटेट जरूर पूछता है, याद रखिएगा। आगे क्या कह रहा है सुनिएगा, बहुत लाजवाब प्रश्न है दोस्तों, आयु से संबंधित है। कह रहा है रानी जो इस वर्ष वाई वर्ष की है, हमीद से यक्स वर्ष बड़ी है, यानी कि हमीद से यक्स वर्ष बड़ी है कौन? रानी। तो हमीद जो है रानी से यक्स वर्ष बड़ा है, इसका मतलब कि हमीद, हमीद से यक्स वर्ष बड़ी है, तो इसका मतलब कि हमीद की आयु अगर हम यक्स मान ले दोस्तों तो रानी की उम्र क्या हो जाएगी बताइए। रानी की उम्र वाई वर्ष है जो कि हमीद से यक्स वर्ष बड़ी है, इसका मतलब रानी वाई वर्ष की है। ध्यान समझिएगा दोस्तों, एक मिनट रुक जाइएगा, फिर से बताते हैं क्या कह रहा है। रानी, रानी दोस्तों, रानी की उम्र कितनी है दोस्तों? वाई वर्ष है। हमीद की उम्र कितनी है दोस्तों? कह रहा है कि हमीद से यक्स वर्ष बड़ी है, रानी जो है हमीद से यक्स वर्ष बड़ी है, इसका मतलब हमीद जो है रानी से यक्स वर्ष छोटा है दोस्तों। पंद्रह वर्ष पूर्व, अगर पंद्रह वर्ष पूर्व की बात की जा रही दोस्तों तो यहाँ भी पंद्रह हो जाएगा और यहाँ भी दोस्तों पंद्रह हो जाएगा। तो कह रहा है कि हमीद की आयु रानी की आयु से एक बटे चार थी, हमीद की आयु रानी की आयु से एक बटे चार थी दोस्तों। तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि ये क्या हो जाएगा, ये गुणे चार कर दीजिए, ये एक बटे चार चाहे करिए, चाहे इसमें आप एक बटे चार कर दीजिए और चाहे इसमें गुणे चार कर दीजिए, दोनों बराबर कर लीजिए दोस्तों। यानी कि y माइनस पंद्रह बराबर दोस्तों चार से गुणा कर दीजिए, यानी कि चार वाई माइनस चार यक्स माइनस पंद्रह चौको साठ दोस्तों। अब सुनिएगा दोस्तों क्या करेंगे हम, चार यक्स माइनस चार वाई, ये वाई इधर लेके चले जाइए तो ये हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा <clears throat> माइनस चार यक्स, ठीक, और माइनस प्लस चार वाई है, ये वाई इधर आएगा तो प्लस तीन वाई, और दोस्तों ये साठ हम इधर लेके चले जाएंगे तो ये बराबर हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस दोस्तों। किसी को कोई डाउट हो दोस्तों तो बताइए। ऑप्शन देखिए, क्या ऑप्शन कोई मिल रहा है दोस्तों? ऑप्शन देखिए दोस्तों कोई मिल रहा है, ऑप्शन तीन यक्स चार वाई बराबर पैंतालीस, अर्थात दोस्तों अभी नहीं मिल रहा है ऑप्शन, ऑप्शन नहीं मिल रहा है दोस्तों, तो क्या करेंगे हम, देखिएगा ऑप्शन के लिए, इसमें देखते हैं फिर से दोस्तों।
क्या कह रहा है दोस्तों, बहुत लाजवाब प्रश्न है, बस थोड़ा सा कहीं गलत किया गया है दोस्तों। कहाँ गलत किया गया है देखते हैं। तो y minus x minus पंद्रह है दोस्तों, तो चार y माइनस चार एक्स माइनस साठ दोस्तों ये बराबर y माइनस पंद्रह है दोस्तों, बिल्कुल सही। फिर ये हो जाएगा तीन वाई माइनस चार एक्स ये बराबर दोस्तों पैंतालीस हो जाएगा, बिल्कुल सही। तो देखिए दोस्तों ऑप्शन, ऑप्शन में इसमें थोड़ा ये है दोस्तों, ठीक है मिल गया। ऑप्शन नंबर एक दोस्तों, देखिए ऑप्शन नंबर एक दो है, इसका एकदम सही जवाब हो जाएगा। मैंने कहा दोस्तों कि अगर आपको नियम पता है तो आप करते रहिए, कहीं भी आपका गलत नहीं होगा। आगे चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 43 पे। बहुत लाजवाब प्रश्न है दोस्तों, बहुत लाजवाब प्रश्न है। 20 वस्तुओं का क्रय मूल्य यक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक, यानी कि 20 वस्तुओं का जो सीपी है, 20 वस्तु का जो सीपी है दोस्तों वो यक्स वस्तु के, क्या कह रहा है, 20 वस्तु का जो सीपी है दोस्तों वो यक्स वस्तु के, यक्स वस्तु के एसपी के बराबर है और लाभ दोस्तों, लाभ 25% है, तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। बिल्कुल एकदम लाजवाब प्रश्न है दोस्तों, एकदम लाजवाब प्रश्न है। और करेंगे क्या इसके लिए दोस्तों, देखिए <coughs> सॉरी दोस्तों, चूंकि हमको पता है कि लाभ बराबर होता है, लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य बटे दोस्तों, बटे क्रय मूल्य इंटू हंड्रेड, यही होता है दोस्तों। इसी में मान रखिए विक्रय मूल्य कितना है दोस्तों 20, क्रय मूल्य कितना है दोस्तों यक्स, और बटे क्रय मूल्य यानी कि यक्स इंटू सौ, ये बराबर कितने के है दोस्तों, 25% का लाभ होता है बराबर 25 के। बस यही सॉल्व कर लीजिए दोस्तों, 25 के नाम 25, 25 चौको 100, ये हो गया यक्स बराबर, यहाँ पे लिख रहा हूँ दोस्तों यक्स बराबर चार बीस चौक अस्सी और माइनस चार का नाम चार यक्स दोस्तों, तो यानी कि पाँच यक्स बराबर अस्सी हो जाएगा दोस्तों। तो यक्स बराबर पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों, पाँच का नाम पाँच यानी कि सोलह पंचे अस्सी, यानी कि जो सही हो जाएगा दोस्तों वो सही हो जाएगा कितना, सोलह, यक्स बराबर सोलह। तो यक्स का मान पूछ रहा था दोस्तों, ऑप्शन नंबर दो एकदम जवाब लाजवाब है दोस्तों। देखिए इसमें बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे दोस्तों, बहुत सारे इसमें बच्चे देखिए बीस वस्तु का सीपी है तो कहेंगे एक वस्तु का सीपी बराबर एक रुपये, तो बीस वस्तु का सीपी बराबर बीस रुपये। फिर वस्तुओं का विक्रय मूल्य यक्स, यक्स रुपये है, तो अब यक्स रुपए मान लीजिए यक्स रुपए में बेचा हो तो मान ये इस तरह करेंगे तो उस तरह बहुत गलत हो जाएगा दोस्तों, आप लगा नहीं पाएंगे, बहुत टाइम ले लेंगे। तो इसमें केवल सिंपल याद रखिए, जब भी आपको एसपी और सीपी का प्रश्न मिल जाए आप प्लेलिस्ट में जा करके वीडियो देख लीजिएगा प्रॉफिट लास्ट की। आर के वाई सर जो है जिनके पास बताइए बीस वर्षों से अधिक का अनुभव है, लाजवाब। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 44 जो है अब दोस्तों इसके आगे जो क्वेश्चन है, जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 44 से 44, 5, 6, 7, 8, 9, 10 दोस्तों ये सब प्रश्न जो है अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। ये वीडियो हम, ये दोस्तों ये अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसा कि देखिए आइए कुछ क्वेश्चन ले लेते हैं इस पर। मान लीजिए जियो उसका आ, किसका है दोस्तों, साइंस का है। तो चलिए ठीक है दोस्तों, अगले भी, अगली क्लास में ही लेते हैं। तो आप लोग दोस्तों इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।